नमस्कार दोस्तों, Sumit Bhardwaj Classes में आप सभी का फिर से स्वागत है। भाई आज सबसे पहले आपके लिए एक नई अपडेट लेके आए हैं। वैसे इस अपडेट का कोई फ़ायदा ही नहीं है क्योंकि वैकेंसी ही नहीं आ रही है और हर साल क्या है HTET का पेपर लिया जा रहा है। चलो फिर भी बता देता हूँ मैं अब की बार क्या-क्या बदलाव होने वाले हैं जो बच्चे अब की बार भरेंगे। तो सबसे पहले जो हरियाणा की शिक्षक पात्रता परीक्षा है, मतलब कि जो HTET है, वह 21 व 22 नवंबर को क्या है आयोजित किया जाएगा। अगर हम बात करें तो जैसे कि लास्ट ईयर हुआ था उसी प्रकार से जो गृह जिले होंगे उसी में क्या है HTET का आपका पेपर होगा। तो चलिए एक बार मैं काफ़ी दिनों से बात चल रही है कि दुनिया HTET की वैलिडिटी ख़त्म हो रही है और ये क्या है HTET का जो है पेपर ही लिए जा रहे हैं और वैकेंसी नहीं निकाल रहे हैं। अभी पीछे सरकार ने HTET की वैलिडिटी क्या है बढ़ा भी दी है, पाँच साल की बजाय सात साल कर दिया गया है, पर उसका फिर भी कोई फ़ायदा नहीं है अगर वैकेंसी नहीं निकलेंगी। तो अब की बार भी सरकार वही क्या है ओनली HTET ले रही है और उन्होंने डेट भी दे दी है, क्योंकि इनको यहाँ से क्या है अच्छे पैसे मिलते हैं, मतलब कि जो फार्म भरे जाते हैं फीस आपको पता है सबसे ज़्यादा होती ही है, तो यहाँ से इनकी कमाई अच्छी हो जाती है। तो चलिए फिर भी बता देता हूँ कि जैसे कि आप सभी को पता है कि पहले एक कमरे में 24 स्टूडेंट बैठते थे, अब की बार क्या है एक कमरे में 12 ही बच्चे क्या है बैठेंगे। जैसे कि कोरोना काल में शिक्षा बोर्ड ने भावी अध्यापकों के चयन के लिए हरियाणा शिक्षक पात्रता परीक्षाओं की तिथि घोषित कर दी है। ये परीक्षाएँ 21 व 22 नवंबर को होंगी, जिसके लिए हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड तैयारियों में जुट गया है। कोरोना के चलते इस बार दो गुना परीक्षा केंद्र बनाए जाएँगे। तो एक सिंपल सी बात है, पहले एक क्लास में 24 बच्चे बैठते थे तो उनको डबल सेंटर की ज़रूरत पड़ेगी, तो इसीलिए क्या है अब की बार आपको क्या है ज़्यादा सेंटर देखने को मिलेंगे। बता दें कि हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड हर साल हरियाणा अध्यापक पात्रता परीक्षा आयोजित करवाता है। इस परीक्षाओं के लिए बोर्ड में 21 व 22 नवंबर की तिथि घोषित कर दी गई है। तो वही बाई चांस फिर भी जिस बच्चे का क्या है पहले पात्रता नहीं हुआ है या मतलब HTET क्लियर नहीं हुआ है या जिन्होंने अभी अपनी HTET बीएड वगैरह की है, तो वह बच्चा भाई क्या है तैयारी कर सकता है। चलो कभी भी वैकेंसी आए वो एक अलग मैटर है, तो पहले आप अपनी क्या है इसकी तैयारी करो। जिस बच्चे का नहीं हुआ है तो 21 परीक्षाओं की तैयारियों को लेकर बोर्ड सचिव राजीव प्रसाद ने बताया कि शिक्षा बोर्ड आज से ही तैयारियों में जुट गया है। शिक्षा बोर्ड सचिव राजीव प्रसाद ने बताया कि निदेशक सेकेंडरी शिक्षा ने शिक्षा बोर्ड द्वारा 21 व 22 नवंबर की तिथियाँ घोषित कर दिया या मोहर लगा दिया है। तो भाई 21 और 22 नवंबर की जो तारीख है वह पक्की हो गई है। जो बच्चा स्टेट देगा वह अपनी तैयारी में जुट सकता है और क्लियर कर सकता है।
हाँ, जिन्होंने क्लियर कर रखा है, काफ़ी बच्चे वो भी इस फॉर्म को फिल करेंगे, पर आप सभी को पता है वैकेंसी के ऊपर क्या है, इनकी आने वाली नहीं है। फिर वही बताया है कि कोरोना के काल में मास्क लगाना ज़रूरी है, पहले हम रूम को सैनिटाइज करेंगे, एक कमरे में एक बेंच छोड़कर एक बच्चे को बिठाएंगे तो बारह बच्चे हम बिठाएंगे, तो ये सभी हम क्या है सुविधानियाँ जो हैं बरती जाएंगी। तो भाई ये आज की न्यूज़ थी आपकी HTET लेकर। जो बच्चा तैयारी करना चाहता है कर सकता है, जो बच्चा फॉर्म फिल करना चाहता है इक्कीस व बाईस नवंबर से आपकी क्या है एग्ज़ाम भी शुरू हो जाएंगे, फॉर्म आपको अगले ही महीने में क्या है दिखाई दे जाएंगे। बाकी भाई जो आपका जो ज़िला होगा उसी के अंतर्गत क्या है आपको दूर नहीं जाना पड़ेगा, वहीं पर पेपर की क्या है सेंटर प्राप्त होंगे। तो भाई thank you student, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।